परिचय। अनन्या अपनी माँ के साथ कपड़े की दुकान पर खड़ी है। वह गर्मी के मौसम के लिए कपड़े खरीद रही है। वह काले रंग की एक टी शर्ट पसंद करती है, लेकिन उसकी माँ उसे मना कर देती हैं। अनन्या इसका कारण जानना चाहती है। अनन्या की माँ उसे बताती हैं कि गर्मियों में गहरे रंग के कपड़े पहनना सही नहीं है। अनन्या कपड़ों के विभिन्न प्रकार के बारे में और अधिक जानना चाहती है। उसकी माँ घर पहुंचकर उसे कपड़ों के बारे में बहुत सारी बातें बताती है। बच्चों, इस अध्याय में आप मौसम के बारे में जानेंगे। आओ सीखें। भारत में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के मौसमों का वर्णन करना। विभिन्न मौसमों में पहनने वाले कपड़ों को पहचानना। मौसम। भारत में तीन मुख्य मौसम पाए जाते हैं। ये हैं गर्मी, बारिश यानी मॉनसून और सर्दी। गर्मी का मौसम। गर्मी के मौसम में बहुत गर्मी होती है। गर्मियों में दिन लंबे तथा रातें छोटी हो जाती हैं। हम हल्के रंग वाले ढीले ढाले सूती कपड़े पहनते हैं। हम गर्मी से बचने के लिए आइसक्रीम खाते हैं तथा ठंडे जूस और कोल्ड ड्रिंक आदि पीते हैं। हम अपने घरों को ठंडा रखने के लिए कूलर तथा एयर कंडीशनर चलाते हैं। बारिश यानी मॉनसून का मौसम। गर्मी के मौसम के बाद मॉनसून का मौसम आता है। इसे बरसात का मौसम भी कहते हैं। इस मौसम में चारों तरफ़ हरियाली हो जाती है। लोग बारिश से बचने के लिए बरसाती कोट, बरसाती जूते तथा छातों का प्रयोग करते हैं। सर्दी का मौसम। बारिश के मौसम के बाद सर्दी का मौसम आता है। ये एक ठंडा मौसम होता है। दिन छोटे होते हैं और रातें लंबी होती हैं। सर्दी से बचने के लिए हम गहरे रंग वाले ऊनी कपड़े पहनते हैं। हम गर्म बने रहने के लिए गर्म चाय, कॉफ़ी तथा सूप पीते हैं। हम हीटर तथा ब्लोअर का प्रयोग करके अपने घरों को गर्म रखते हैं।
आओ खेलें। मौसम के नामों को उठाकर उनके संगत चित्रों के नीचे रखें। हमने क्या चर्चा की? भारत में पाए जाने वाले तीन मुख्य मौसम गर्मी, बारिश यानी मानसून तथा सर्दी है। गर्मियों में दिन लंबे होते हैं तथा रातें छोटी होती हैं। बारिश यानी मानसून को बरसात का मौसम भी कहते हैं। सर्दियों में दिन छोटे होते हैं और रातें लंबी होती हैं।